Hello, welcome to tech Sharmit. आज के सेशन में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से हम अपने Radio Button को Display file में कस्टमाइज़ कर सकते हैं, या आप यूँ कह सकते हो कि कैसे उसको हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल हम अलाइन कर सकते हैं प्रॉपर। तो मैं पहले आपको आउटपुट दिखाऊंगा और फिर हम डिस्प्ले Display file में क्या चेंजेस करने हैं वो देखेंगे और प्रोग्राम का लॉजिक समझेंगे। तो कॉल करता हूँ मैं इसको डायरेक्टली। तो ये कुछ इस तरह से दिख रहा है। अभी आप देखोगे जैसे नॉर्मल अगर हम कोई Radio Button डालते हैं तो वो डिफ़ॉल्ट वो रहता है, वो उसी पोजीशन पे रहता है। बट अगर आपको उसको कस्टमाइज़ करना है, उसको जैसे हॉरिजॉन्टल मूव करना है या वर्टिकल मूव करना है, जैसी भी आपकी रिक्वायरमेंट हो, तो वो चेंजेस हम कैसे कर सकते हैं। अभी जैसे हमारा ये इस तरह से आ रहा है, अगर मैं यहाँ कुछ भी आउटपुट सेलेक्ट कर सेलेक्ट करता हूँ और एंटर हिट करता हूँ तो ये यहाँ पे मुझे सिलेक्टेड कीवर्ड सिलेक्टेड वीक डे में दिखाएगा। ठीक है, इस तरह से हमने कुछ डिज़ाइन किया है। साथ में हम ये भी देखेंगे कि अभी जैसे मेरे पास यहाँ पे मल्टीपल वैल्यूज़ हैं, इसको मैं इस तरह से ना रिप्रेजेंट करके यहाँ पे मैं पूरी एक रो में इनको शो कराना चाहता हूँ या दो रो में या तीन रो में शो कराना चाहता हूँ, वो कैसे देख सकते हो। ठीक है, तो अब मैं आपको दिखाता हूँ Display file में क्या करना है। सबसे पहले आपको Display file पे ऑप्शन 17 लेके जो मेन चीज़ है वो आप यहाँ पे कस्टमाइज़ कर सकते हैं। जैसे मैंने हेडर इन्फॉर्मेशन यहाँ पे सेव किया, title, customize radio button, time, date, ये मैंने इस तरह से रख दिया। अब ये वाला जो पोर्शन है ये पूरा हमारा Radio Button का पोर्शन है, तो ये अपन डायरेक्टली ऑप्शन 2 एडिट मोड में ओपन करेंगे और वहाँ पे उसको ऐड करेंगे। वो मैं आपको लॉजिक वहीं पे बताऊंगा। और ये वाला फिर हम वापस से अपने Display file में डिज़ाइन कर रहे हैं। तो ये एक आउटपुट फील्ड है जिसको मैंने कुछ नेम असाइन किया हुआ है, चॉइस। तो जो भी यहाँ पे आउटपुट हम डालेंगे वो हमारे को प्रिंट होगा। और ये फुटर जस्ट नॉर्मल एक F3 डाला है एग्जिट के लिए। ठीक है, और इस पर इंडिकेटर अगर हम देखते हैं तो वो हमने सेट किया है सी एफ ज़ीरो थ्री। ये जस्ट इतना Display file का था। इतना करने के बाद में आप बाहर आओगे और फिर Display file पे आप एडिट मोड पे ओपन करोगे। हमने खाली अभी जो पोर्शन देखा वो इतना देखा कि हेडर कैसे सेट करेंगे प्लस जो आउटपुट दिखाने, ये वाला पोर्शन हमने कवर किया, हेडर कैसे बना, प्लस ये वाला डिस्कस किया कि ये वाला पोर्शन कैसे आया। बट ये वाले इस पोर्शन को हमने स्किप किया अभी, वो हम एडिट ऑप्शन में देखेंगे। ठीक है, और ऊपर वाला तो आपको पता ही है, यहाँ पे स्टार्ट टाइम लिखोगे, स्टार्ट टाइम फंक्शन यूज़ करोगे तो टाइम आपका वहाँ पे पॉपुलेट हो जाएगा। वैसे ही स्टार्ट डेट पे डेट आ जाएगा। और ये नॉर्मल टेक्स्ट है हमारा। कलर हमने चेंज किया एस्ट्रिक से, एस्ट्रिक पे जाके आप कल, जैसे अगर मुझे इसका कलर चेंज करना है तो एस्ट्रिक लूँगा और एस्ट्रिक के ऑप्शन से यहाँ पे कलर्स ऑप्शन मिलेगा और वहाँ पे हम सेलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, अब हम देखते हैं ये वाला मेन पोर्शन कि ये कैसे हम यूज़ कर रहे हैं यहाँ पे, और साथ में इसमें कौन से वो वैल्यू यूज़ करेंगे जिसके थ्रू हम उसको कस्टमाइज़ कर सकते हैं। तो मैं इसको एडिट मोड में ओपन कर रहा हूँ। यहाँ पे हम आप लाइन नंबर 90.90 से देखोगे तो पहला आउटपुट हम, मैं F4 लेता हूँ यहाँ पे, पहले हमने इसको नेम दिया एक फील्ड को, लेंथ हमने रखी टू, डेटा टाइप हमने रखा वाई। वाई क्या होता है अगर आपको ये चेक करना है तो आप इस पर एफ वन प्रेस करोगे, एफ वन प्रेस करते ही आपको मिलेगा यहाँ पे वाई की न्यूमेरिक कीबोर्ड शिफ्ट, ये रहा type Y to to indicate keyboard shift of numeric value, the data type of the field is zone decimal. ठीक है, तो ये हम लेते हैं Radio Button के लिए। डेसिमल पोजीशन हमारे पास जीरो रखी हमने, यूज में both, both means input output both mode में हम इसको यूज कर रहे हैं। लाइन पोजीशन, ये जैसे भी अगर आपको पोजीशन सेट करना है, अगर जैसे सपोज मुझे इस पोजीशन पे अपना Radio Button चाहिए तो मैं यहाँ की पोजीशन नोट कर लूँगा सेवन थर्टी, तो मैं यहाँ पे पास कर दूंगा लाइन सेवन और पोजीशन थर्टी। ठीक है, इतना तो अपन नॉर्मल Radio Button में भी करते हैं, प्लस यहाँ पे ये भी यूज़ करते हैं सिंगल चॉइस फील्ड, इतना कीवर्ड लिखते हैं खाली। अब आज जो हमने नया चीज़ ऐड किया है वो ये वाला है, आपको डबल पैरेंथेसिस लेना है, उसके अंदर लिखना है स्टार नम कॉल। नम कॉल मतलब नंबर ऑफ कॉलम, कितने कॉलम चाहिए, हमने यहाँ पे पास किया टू, तो ये टू कॉलम में डिवाइड हो चुका है। ठीक है, तो यही है जो आपको कॉलम में डिवाइड कर देगा, जो भी आपका स्क्रीन है उसके कॉलम पे। फिर उसके बाद में आपको चॉइस वाला सेलेक्ट करना है, तो सीधा फंक्शन पे जाके यहाँ पे लिखोगे इस तरह से वन, फिर सिंगल कोट के अंदर ये एंगुलर ब्रैकेट का साइन और जो भी वैल्यू आप देना चाहते हो यहाँ पे, और सिंगल कोट क्लोज करके पैरेंथेसिस को क्लोज कर देंगे। वैसे हमने बाकी वैल्यूज़ को भी डाल दिया, जितने भी आप वैल्यूज़ डिफाइन करना चाहते हो यहाँ पे डाल सकते हो। और जस्ट सिंपल इतना करने के बाद में ये बाकी कोड हमारा पुराना वहाँ से पिक हो गया रहा है। ठीक है, और ये फाइव और टू पोजीशन पे हमने डाल दिया प्लीज़ सेलेक्ट वीक डे, तो ये नॉर्मल टेक्स्ट है, ये तो आप वहाँ से भी कर सकते हो चेंजेस। जस्ट मेन ये है कि इतना पोर्शन जो है आपको क्लियर होना चाहिए कि कैसे हम S N G C H G F L D field के साथ में नम कॉल यूज़ कर रहे हैं। अगर मैं इसको नम कॉल को सपोज मैं करता हूँ यहाँ पे थ्री थ्री करके हम इसको एक बार चेक करते हैं कि ओवरलैप का इशू आ रहा है या कुछ और, तो अभी ये थ्री कॉलम में डिवाइड हो चुका है। ठीक है, इस तरह से column one, column two, column three. आपको हो सकता है चेंजेस में कुछ प्रॉब्लम आए कि जब भी आप इसको वैल्यू को चेंज करोगे तो ओवरलैपिंग का इशू हो सकता है, तो वो आप अपने अकॉर्डिंग हिट एंड ट्राई करके चेक कर सकते हो कि कौन से में कितना वैल्यू आ रहा है। अब अगर मुझे रो पे इसको चेंज करना है तो मैं क्या क्या करूँगा, नम रो, और यहाँ पर डाल देते हैं वन। वन में ये आएगा नहीं क्योंकि हमारे पास जो वैल्यूज़ है वो ज़्यादा है, तो किस तरह से एरर मिलेगी वो मैं दिखा देता हूँ एक बार। यहाँ पे एरर आया, अब इस एरर को देखते हैं। यहाँ पर आपको मिलेगा कि आउट ऑफ स्पेस या इस तरह से कुछ, field extend outside of the display, क्योंकि हमारी जो नॉर्मल स्क्रीन का साइज़ है उससे ही हमारा वो बाहर चला गया। तो अब अपन इसको क्या करेंगे, नंबर ऑफ रो को वापस से चेंज कर देंगे टू पे, क्योंकि टू रो में वो डेटा इजीली आ सकता है। तो इसको हमने यहाँ टू किया, कंपाइल किया इसको, कॉल किया। तो अभी आप देखो ये दो रो में आ गया। अब जैसे ही मैं कुछ सेलेक्ट करके एंटर हिट करूँगा तो ये वहाँ पे आउटपुट दिखाएगा मुझे। तो इस तरह से आप Radio Button को कस्टमाइज़ कर सकते हो रोज़ और कॉलम में। ये कई बार रिक्वायरमेंट होती है प्रोजेक्ट में जब आपके पास स्पेस कम हो, स्पेस यूटिलाइज करना हो, तो डिफ़ॉल्ट वे में ना जाके आप डायरेक्टली अपने अकॉर्डिंग इसको थोड़ा सा एडजस्ट कर सकते हैं, पोजीशन नंबर ऑफ रोज़ में और नंबर ऑफ कॉलम के अकॉर्डिंग। ठीक है, ये था display file में चेंजेस। अब मैं आपको लॉजिक दिखा देता हूँ फटाफट कि लॉजिक क्या हम यूज़ कर रहे हैं। तो लॉजिक सिंपल है बहुत। पहले हम Radio Button ऑलरेडी कवर कर चुके हैं एक सेशन में। जस्ट आज का जो मेन पोर्शन था वो ये था कि कैसे इसको कस्टमाइज़ करेंगे नम रो और नम कॉलम के थ्रू। फिर भी हम लॉजिक एक बार वापस डिस्कस करेंगे। यहाँ पे मैंने डी सी एल एफ करके अपनी display file को डिक्लेयर किया। Display file के लिए हम कीवर्ड यूज़ करते हैं वर्क एस टी एन। यहाँ से हमारा मेन लॉजिक स्टार्ट है, जिसमें हमने डू वाइल में आई एन जीरो थ्री के लिए एक लूप रन किया जब तक वो ऑफ है, और फिर स्क्रीन को प्रिंट कर दिया। ये हमारी स्क्रीन है, ये एक्स एफ एम टी इसको किया। ठीक है, फिर सेलेक्ट कंडीशन डाली, वहाँ पे हम चेक कर रहे हैं वीक डे। ये वीक डे कहाँ से आया, ये हमने वहाँ पे जब display file डिज़ाइन कर रहे थे ऑप्शन टू लेके, तो वहाँ पे हमने जो फील्ड नेम दिया था वो ये है। उसको चेक किया, अगर वो वन है तो चॉइस, चॉइस हमारा स्क्रीन फील्ड है, स्क्रीन फील्ड में डाल देंगे मंडे ट्यूसडे, ऐसे हम सेवन कंडीशंस चेक कर लेंगे। अदर भी आप डाल सकते हो कि अगर इसके अलावा कोई ऑप्शन, बट Radio Button में उसकी नीड नहीं है क्योंकि आप ऑप्शन ही सेवन दे रहे हो। और फिर एंड एस एल, एंड डू और star I L R star on. तो ये बहुत ही सिंपल सा लॉजिक है, जस्ट आपको इसको डिक्लेयर करना है और फिर व्हेन सेलेक्ट में कंडीशन डालनी है। तो ये वाला वीक डे वाला फील्ड था जो हम वहाँ पे चेक कर रहे थे, प्लस चॉइस वाला तो हमने पास किया हुआ ही है, तो वो चॉइस ऑटोमेटिकली, और वही हम इसको पॉपुलेट कर रहे हैं। ठीक है, यहाँ पे आपने देखा होगा, मैं इसको वापस से दिखाता हूँ। यहाँ पे हम वैल्यूज पॉपुलेट कर ही रहे हैं चॉइस के अंदर, तो जो भी आउटपुट होगा वो हमारे को शो हो जाएगा। तो मेन जो पोर्शन था वो यही था इस सेशन के लिए कि कैसे कस्टमाइज़ करेंगे स्टार नम रो के थ्रू या स्टार नम कॉलम के थ्रू। तो जैसी आपकी रिक्वायरमेंट उस अकॉर्डिंग आप या तो रो में कन्वर्ट कर सकते हो या कॉलम में, और साइज़ उसके अकॉर्डिंग दिखें। अगर आपको कुछ ओवरलैपिंग का इश्यू आता है तो आप उसका साइज़ कम ज़्यादा करके एडजस्ट कर सकते हैं, क्योंकि हो सकता है वो फील्ड ओवरलैप करे किसी और से तो इशू दे। ठीक है, तो आई होप आज का सेशन आपको क्लियर हुआ होगा, और नेक्स्ट सेशन में हम बाकी टॉपिक डिस्कस करेंगे। सो।